कि अब जा रही है तो भारती जन्ता पार्टी बचाओं में ये कह रही है कि गॉम्मरिस पार्टी राजनीती करण कर रही है तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि राजनीती तो भारती जन्ता पार्टी की कमजोर हो चुकी है जो अभी उन्होंने समयधान खतम करने का जो उन्होंने विधायत तोड़ करके मंत्री तोड़ करके खरीद करके उन्होंने जो सरकार बनाई है जन्ता स्वीकार नहीं कर रही है और वो सरकार जो बनाई है वो असंगेधाने का है अलोग तांत्रे का है और वो ऐसा माहुल पैदा हो गया है कि जब बोट के लिए जब जाते हैं जे लोग तो मत्रा का क्या कहता है कि तुमने जो पैसा लिए है 35.60 करों जिस तरह से चर्चा है हमारा 10,000 का हिस्सा बनता है वो हमको दे दी तो उनका ग्राफ इतना नीचे चला गया है भारतिय जन्ता पार्टी का तो जब जब भारतिय जन्ता पार्टी का ग्राफ नीचे जाता है उसको उपर लाने के लिए उनके पास पॉलिटिकल एजेंडा है जैसे एक एजेंडा है कि शिरूर कास्ट और शिरूर ट्राइब को OBC और माइनोर्टीज को अलग-अलग अपना मत जनाधार बढ़ाने के लिए जैसे राजी कुमार और सावित्री ये पुचल दिये उस भेट में छोटी बच्चियों के साथ वलाका कर रहे हैं जब जब कम्जोरों के साथ अध्या चार करती है भाजपा तो कुछ दबंग बरती लोग भाजपा से जोते हैं और वो ऐसा मानते हैं के हमारा जनाधार बढ़ गया जब और जनाधार बढ़ाना चाहते हैं तो मुसल्मानों को पुचल देती है तो जैसे ही मुसल्मानों को पुचलती है भारती जनता पार्टी तो फिर हिंदू सब्द के नाम पर भारती जनता पार्टी से लोग जुड़ जाते हैं उसको ये मांते हैं कि हुँ जनाधार पढ़ाते हैं क्योंकि पॉजिटिव लाइन से कभी वो जनाधार नहीं बढ़ाती है भारती जनता पार्टी हमेशा अत्याचार करके सूसर करके वो हमेशा दंगा करके जनाधार पढ़ाती है और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि ये भारती जनता पार्टी का अंतिम पाइदान है इसके बाद भारती जनता पार्टी नजर ने आईगी राजनीती करना कर रही है तो भाजपा कर रही है राजनीती करन कॉंग्रिस नहीं कर रही है मानी कमना जी ने तो ये कहा कि अपनों सिदूर कास्ट के जो लोग हैं जो फिलित लोग हैं उनकी मदद करनी है हमें राजनीती की कोई चाचा नहीं करनी है राजनी की सब्द सरफ भाज़पाने दीज में लाकर के ये और बड़ा पक्षिडा खड़ा कर दिया है तो मैं आप सो कहना चाहता हूँ कि भारती जनता पार्टी का जी अन्चिम समय चलना है और हम लोगोना लिख तक के दिये कुछ डेक्ट उस पर कारवाई की हम लोग मांग कर रहे हैं इतना ही मेवास आते हैं इसकेवस बिल्डर्स प्रस्तोत करते हैं आली शान आकर्शक, रेजिदेंशियल, कमर्शियल, जेडिये अप्रूफ प्रोजेक्ट, स्पेस मून सिटी, गेटिट कॉम्पलेक्स, हाई टेक सेक्यारिटी और हंड़ड परसंट पावर बैकप के साथ प्रीमियम अपार्टमेंट और इंडिपैंडन विलास, साथ ही रिच लैंसकेपिंग, स्पेस मून सिटी लाए हैं आकर्शक और आरामदायक लाइफस्टाइल, स्वीमिंग पूल, इंडोर, गेम सहित, आधुनिक क्लब हाउस, आपके आधुनिक लाइफस्टाइल के लिए शॉपिंग अन इंटर्टेन्मेंट के लिए नेशनल और इंटर्नेशनल ब्रैंट्स के साथ, शॉपिंग मॉल और मॉल्टि प्लैक्स, स्पेस स्मून सिटी, 25 एकर में विस्तरित है, पॉफेक्ट, लग्जरियस और ब्यूटिफुल लाइफ के लिएफस्टाइल के लिए झाल झाल